Hi guys, this is Kunal और आज मैं आपको दिखाऊंगा किस तरीके से घर पर बनाते हैं moong dal namkeen. हमें चाहिए moong dal और इसमें हम डालेंगे पानी। अब इस moong dal को हम अच्छे से सोक करने के लिए रख देंगे करीबन चार से पाँच घंटे के लिए। ये है moong dal जिसे हमने सोक करके रखा था और अब इसे हम एक कपड़े पर फैला लेंगे। फैलाकर इसे अब हम अच्छे से पोंछ लेंगे ताकि जितना भी एक्सेस मॉइस्चर है वो निकल जाए। एक्सेस मॉइस्चर निकालने के बाद इस फूली दाल को हमें डीप फ्राई करना है। ये रेडी है। तेल हमारा मीडियम हॉट है। इसके अंदर अब हम इस moong dal को डालेंगे। इसे अब मंद आंच पर पकाना है जब तक कि दाल बिल्कुल कड़क नहीं हो जाती। ये तैयार है। इसे अब हम निकाल लेंगे। Look at that. इसे हम अच्छे से फैला लेंगे और कंप्लीटली ठंडा कर लेंगे। ठंडा होने के बाद इसमें जाएगा नमक। moong dal ठंडी हो चुकी है। इसे हम डालेंगे एक बोल में। इसमें हम डालेंगे नमक। आप चाहें तो इसके अंदर चाट मसाला भी डाल सकते हैं, chilli powder, mint powder, up to you. इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और हमारा जो ये moong dal namkeen है, हम्म, डन।